आसमां की छत पे है अपनी दुनिया।
नमस्कार स्टूडेंट्स, शिक्षा कोचिंग सीहोर की ऑनलाइन क्लासेस में मैं श्याम ठाकुर आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। स्टूडेंट्स, पिछले वीडियो में हमने परागकण की संरचना का अध्ययन किया था और मैंने आपको बताया था कि परागकण के विकास से एक संरचना बनती है जिसे हम नर युग्मकोद्भिद या मेल गैमेटोफाइट कहते हैं। आज की इस वीडियो में हम नर युग्मकोद्भिद के विकास का अध्ययन करेंगे। स्टूडेंट्स, परागकण जो होता है, परागकण जो होता है यह पुष्प का लघु बीजाणु होता है। परागकण पुष्प का लघु बीजाणु होता है। इसके विकास से एक संरचना बनती है। इस संरचना को हम नर युग्मकोद्भिद कहते हैं। हम कह सकते हैं कि परागकण या लघु बीजाणु जो होता है वो नर युग्मकोद्भिद की प्रथम कोशिका होता है। क्यों? क्योंकि लघु बीजाणु से ही नर युग्मकोद्भिद का विकास होता है। लघु बीजाणु या परागकण नर युग्मकोद्भिद की प्रथम कोशिका होता है। स्टूडेंट्स, जो परागकण का विकास होता है यह दो चरणों में होता है। एक इसका विकास होता है परागकोश के अंदर और दूसरा इसका विकास होता है वर्तिकाग्र पर। तो हम यहाँ पर कह सकते हैं कि परागकण का जो विकास होता है वो दो चरणों में होता है, एक परागण पूर्व और एक परागण के बाद। परागण पूर्व का जो विकास होता है वो परागकोश के अंदर होता है। आप अच्छे से जानते हैं कि ये परागकोश होता है, इसे हम परागकोश कहते हैं। तो परागण से पूर्व विकास कहाँ होता है? परागकोश पर। और दूसरा विकास होता है वर्तिकाग्र पर। आप जानते हैं कि इसे हम क्या कहते हैं? वर्तिकाग्र कहते हैं। सबसे पहला जो विकास होता है वो होता है परागण से पहले। तो परागण से पहले सबसे पहले आप परागकण का चित्र देखिए। परागकण में अनेक छोटी-छोटी रिक्तिकाएं होती है, छोटी-छोटी अनेक रिक्तिकाएं होती है। ये सारी रिक्तिकाएं मिलकर एक बड़ी रिक्तिका का निर्माण करती है। आप देख सकते हैं पहले यहाँ पर छोटी-छोटी रिक्तिकाएं थी, अब यहाँ पर एक बड़ी रिक्तिका का निर्माण हो गया, जिससे केंद्रक जो होता है परिधीय भाग में आ जाता है। अब आगे क्या होता है, इस केंद्रक में समसूत्री विभाजन होता है। आप देख सकते हैं केंद्रक में समसूत्री विभाजन होता है। समसूत्री विभाजन से यहां पर दो केंद्रकों का निर्माण होता है।
यहाँ पर आप देख सकते हैं एक बड़ा केंद्रक है और दूसरा छोटा केंद्रक। जो बड़ा केंद्रक है इसे हम वर्धी केंद्रक कहते हैं और जो छोटा केंद्रक है इसको हम कहते हैं जनन केंद्रक। अब क्या होता है, केंद्रक के विभाजन के बाद कोशिका द्रव्य का विभाजन होता है, जिससे भित्ति का निर्माण होता है, जिससे दो कोशिकाएं बनती हैं। बड़ी कोशिका को हम वर्धी कोशिका कहते हैं और छोटी कोशिका को हम जनन कोशिका कहते हैं। आप देख सकते हैं कि पहले परागकण एक कोशिकीय था, अब परागकण दो कोशिकीय हो चुका है। अब दो कोशिकीय अवस्था में जो परागकण है ये कहाँ जाएगा, वर्तिकाग्र पर। तो अब दूसरे चरण का विकास होगा, परागण के बाद का विकास, क्योंकि हम सब जानते हैं कि परागण क्या होता है। जो परागकण होते हैं इनका वर्तिकाग्र पर जाना परागण कहलाता है। तो दूसरे चरण का जो विकास होता है वो वर्तिकाग्र पर होता है। जो दो कोशिकी परागकण होता है ये वर्तिकाग्र पर आता है और वर्तिकाग्र पर जब आता है तो जो जनन कोशिका है इसका आकार तर्कु रूप हो जाता है। ये जो जनन कोशिका है इसका जो आकार है ये तर्कु रूप हो चुका है। ये जनन कोशिका इतनी छोटी हो जाती है, आप देख सकते हैं ये पूरी एक बड़ी कोशिका है और ये एक छोटी कोशिका है। यहाँ पर जनन कोशिका का आकार इतना छोटा हो जाता है कि ये वर्धी कोशिका के कायिक वर्धी कोशिका के कोशिका द्रव्य में तैरने लगती है। स्टूडेंट, अब आगे क्या होता है, जो जनन कोशिका है ये अर्धसूत्री विभाजन द्वारा दो केंद्रकों का निर्माण करती है या दो कोशिकाओं का निर्माण करती है, जिन्हें हम नरयुग्मक कहते हैं। यहाँ पर जो जनन कोशिका है ये जनन कोशिका अर्धसूत्री विभाजन द्वारा दो कोशिकाओं का निर्माण करती है। अब जो इंटाइन है, आप जानते हैं कि परागकण की जो आंतरिक भित्ति, इसको हम इंटाइन बोलते हैं, अंतःचोल बोलते हैं। तो जो अंतःचोल है ये घुलकर बाहर आने लगती है और एक नलिका का निर्माण करती है, जिसे हम पराग नलिका कहते हैं। स्टूडेंट्स, अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो नरयुग्मकोद्भिद था इसमें अब तीन कोशिकाएं हो चुकी थी, एक कायिक कोशिका है और ये जनन कोशिका दो भागों में या दो कोशिकाओं में बट चुकी है। ये तीनों कोशिकाएं जो होती है पराग नलिका में प्रवेश कर जाती है। यहाँ पर ये कायिक कोशिका है और ये दो जनन कोशिका यानी कि नरयुग्मक है। स्टूडेंट्स, इस प्रकार से बनी संरचना को हम नर युग्मकोद्भिद कहते हैं।
आपने देखा कि नर युग्मकोद्भिद का जो विकास होता है वो दो चरणों में हुआ, परागण से पूर्व पूर्व का विकास और परागण के बाद का विकास। नर युग्मकोद्भिद के विकास के संबंध में कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हमारे एग्जाम्स में आते हैं। पहला क्वेश्चन आता है कि नर युग्मकोद्भिद की प्रथम कोशिका किसे कहते हैं? तो नर युग्मकोद्भिद की प्रथम कोशिका परागकण या लघु बीजाणु को कहते हैं। दूसरा क्वेश्चन आता है, परागकण के विकास से क्या बनता है? तो परागकण से कण के विकास से नर युग्मकोद्भिद का निर्माण होता है। तीसरा क्वेश्चन आता है, परागकण का विकास यानी कि नर युग्मकोद्भिद का विकास कहाँ होता है? तो नर युग्मकोद्भिद का विकास दो स्थानों पर होता है, परागकोश के अंदर और वर्तिकाग्र के अंदर। अगला क्वेश्चन पूछा जाता है कि एक नर युग्मकोद्भिद में कितनी कोशिकाएं होती है? तो आप देख सकते हैं यहाँ पर दो नर युग्मक कोशिका है और एक कायिक कोशिका है। इस प्रकार से इसमें तीन कोशिकाएं होती है। नर युग्मकोद्भिद में कितनी कोशिकाएं होती है? तीन कोशिकाएं होती है। इसमें नर युग्मकोद्भिद के विकास में एक बार समसूत्री विभाजन होता है और एक बार अर्धसूत्री विभाजन होता है। एक और महत्वपूर्ण क्वेश्चन हमारे एग्जाम में पूछा जाता है इसके संबंध में कि पराग नलिका की खोज किसने की थी? तो एक वैज्ञानिक थे जिनका नाम था एमिकी। एमिकी नामक वैज्ञानिक ने सबसे पहले पराग नलिका की खोज की थी। स्टूडेंट्स, आज के वीडियो में हमने नर युग्मकोद्भिद के विकास यानी कि development of female gametophyte का अध्ययन किया। आज के लिए इतना ही काफ़ी है। अगले वीडियो में फिर मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ। आज के लिए इतना ही काफ़ी। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, भारत माता की।